यह वीडियो एक काल्पनिक खबर पर आधारित है। इसका मकसद केवल हास्य व्यंग्य, स्वस्थ मनोरंजन और राजनीतिक कटाक्ष करना है, किसी की मानहानि करना नहीं।
Lal Krishna Advani का जो हाल मोदी ने किया है, वे किसी से छिपा नहीं है। कहाँ तो आडवाणी जी देश का प्रधानमंत्री बनने के सपने देख रहे थे और कहाँ उन्हें देश तो क्या पार्टी में भी कोई पद नहीं दिया गया है। उल्टा उन्हें पार्टी से बेइज्जत करके मार्गदर्शक मंडल में एक बेवकूफ़ की तरह बिठा दिया गया। और यह सब करवाया किसने? मोदी और अमित शाह ने। यही नहीं समय समय पर मोदी और शाह आडवाणी जी को बेइज्जत करते रहे, वो अलग। पीएम नाम बन पाने के बाद आडवाणी जी की एकमात्र आस बची थी कि शायद मोदी जी उनका नाम राष्ट्रपति के लिए आगे करें, लेकिन ऐसा भी नहीं हुआ। तो आडवाणी की हालत तो धोबी के उस कुत्ते की तरह हो गई है को ना तो घर का रहा न घाट का। अपनी उम्र का आखिरी पड़ाव में पहुँच चुके आडवाणी जी ने अब मोदी से अपना बदला लेने के बारे में मन बना लिया है। सुनने में आया है कि Lal Krishna Advani ने भाजपा के 100 अन्य नेताओं के साथ Congress ज्वाइन कर ली है और आगामी 2024 के लोकसभा के चुनाव Congress के साथ मिलकर लड़ेंगे। उनके इस कदम से खत्म होती हुई Congress को भी नया जीवन प्राप्त हुआ है और वहीं दूसरी ओर Lal Krishna Advani को उनका खोया हुआ सम्मान वापस प्राप्त होगा। सुनने में आया है कि आडवाणी 2024 में Modi के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे और Congress की तरफ़ से पीएम पद के उम्मीदवार होंगे। यह खबर सुनते ही जहाँ Congress में खुशी की लहर है, वहीं दूसरी ओर भाजपा और मोदी खेमे में शौक की लहर है। यहाँ तक कि गोदी मीडिया के एंकर भी इस मामले में चुप्पी साध कर बैठ गए हैं और इस मामले को किसी तरह दबाने को कोशिश कर रहे हैं। अब यह वाकई देखने वाली बात होगी कि आडवाणी की 2024 में मोदी को हरा पाते हैं या नहीं।